तो हेलो गाइस, कैसे हो सारे? उम्मीद है सब लोग बढ़िया होंगे। तो गाइस मैं फिर से हाजिर हूँ आप लोगों के लिए एक नई एक्साइटिंग वीडियो लेकर, और इस वीडियो में मैं आप सबके लिए एक न्यू कॉन्सेप्ट लेके आ चुका हूँ, holi photo editing. तो गाइस वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, और चैनल पर जो न्यू है प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलो गाइस बिना टाइम वेस्ट करते हुए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो गाइस पहले आप इस वाली बैकग्राउंड को picsart एप्लीकेशन के अंदर ओपन करना है, और ओपन करने के बाद आप अपनी फ़ोटो को ऐड करोगे, और ये देख सकते हो इधर ऐड फ़ोटो वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपनी मॉडल को ऐड करोगे। ये देख सकते हो मैं अपना बैकग्राउंड जो है पहले से इरेज करके रखा हूँ। आप भी इरेज करना नहीं आता तो मैं अपनी पिछले वीडियो में बताया था इरेज कहते कैसे करते हैं बैकग्राउंड, आप वो वीडियो देख कर कर सकते हो। उसके बाद इसे आप ऐसे सेट करोगे इधर कुछ इस टाइप से। उसके बाद इस फोटो को थोड़ा एडजस्ट पर आकर इसकी हाईलाइट को थोड़ा कम करेंगे और इसकी शेडो को फाइव तक रखेंगे। उसके बाद इसकी सेचुरेशन को कुछ इतना रखेंगे और क्लैरिटी को भी थोड़ा बढ़ा देंगे। आप अपनी फ़ोटो के हिसाब से कर सकते हो। उसके बाद इधर से कर देंगे डन। डन करने के बाद आपको पीएनजी वगैरह को ऐड करना है। कुछ पीएनजी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ। ये वाली पीएनजी को ऐड करोगे पहले, और इसे ऐसे बड़ा करके आपको इधर ऐसे कुछ इस टाइप से लगा देना है। उसके बाद आपको इधर इरेज पर आकर इसके हार्डनेस को थोड़ा कम और ओपेसिटी को भी कम करके आपको ये सब थोड़ा थोड़ा इरेज करना है। उसके बाद आपको इधर से डन कर दोगे और इधर से कर दोगे डन। उसके बाद आपको इधर फिर से ऐड फोटो वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आपको इधर ये वाली पीएनजी को ऐड करोगे और इसकी जो ब्लेंडिंग मोड है इसे आपको कर देना है मल्टीप्लाई, और इधर आपको कुछ इस टाइप से लगा दोगे। उसके बाद इधर इरेज पर आकर इसे भी आपको ऐसे इरेज करना है।
और इधर से कर दोगे डन। उसके बाद फिर से ऐड फोटो वाले ऑप्शन पर आकर आपको ये होली वाली पीएनजी को ऐड करोगे और इसे आपको इधर कुछ इस टाइप से थोड़ा छोटा करके इधर लगा दोगे और इसकी ओपेसिटी है थोड़ा कम कर दोगे और इधर से कर दोगे डन। उसके बाद हम फिर से और एक पीएनजी को ऐड करेंगे। इधर ऐड फोटो वाले ऑप्शन पर क्लिक करके ये वाली पीएनजी को ऐड करेंगे और इसको ऐसे रोटेट करके इसकी भी ब्लेंडिंग मोड को करेंगे मल्टीप्लाई। उसके बाद इसे थोड़ा जूम करके इसे कुछ इस टाइप से लगा देंगे और इधर इरेज पर आकर इसे इरेज करेंगे। इसकी हार्डनेस को और ओपेसिटी को थोड़ा कम करके ये सब कुछ इस टाइप से इरेज करेंगे। उसके बाद कर देंगे इधर से डन और इधर से कर दोगे डन। डन करने के बाद हमें और एक पीएनजी को ऐड करेंगे। ये वाली पीएनजी को फिर से ऐड करके इसकी ब्लेंडिंग मोड को मल्टीप्लाई करके इसे इधर हाथ पर कुछ इस टाइप से सेट करेंगे और इसकी जो ओपेसिटी है इसे थोड़ा कम करेंगे और इरेज कर देंगे थोड़ा साइड साइड पर। हो गया, इधर से कर देंगे डन। उसके बाद एक इधर फोरग्राउंड में लगाने के लिए एक ब्लैक पीएनजी को ऐड करना है। ये वाली पीएनजी इसे ऐड करेंगे इधर, इसे ऐड करेंगे इधर फोरग्राउंड में, इधर ऐसे नीचे थोड़ा बड़ा करके इसे कुछ इस टाइप से लगा दोगे और इसकी ओपेसिटी को थोड़ा कम करोगे और इधर से कर दोगे डन। तो गाइस फोटो कंप्लीट हो चुका है। picsart में कुछ इतना ही किया था और फेस को थोड़ा स्मूथ भी किया था ऑटो डिस्क में, और मैं स्मूथ तो नहीं करूँगा अभी, वीडियो थोड़ा बड़ा हो जाएगा। और बाकी कलर एडिंग हम लाइटरूम एप्लीकेशन में करेंगे।
और इधर आप देख सकते हो, इधर स्क्रॉल करोगे, इधर ड्रॉ पर क्लिक करोगे और फोटो को सिंपल इधर से थ्री डॉट पर क्लिक करके सेव इमेज पर क्लिक करोगे, फोटो हो गया सेव। अब इस फोटो को ले चलेंगे लाइटरूम एप्लीकेशन के अंदर। तो गाइज आप देख सकते हो मैं अपनी फ़ोटो को और इस वाले प्रीसेट को लाइटरूम एप्लीकेशन में ऐड कर चुका हूं। और इस वाले प्रीसेट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं, वहीं से जाकर आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। तो गाइज पहले आप इस वाले प्रीसेट को ओपन करोगे। ओपन करने के बाद आपको इधर ऊपर थ्री डॉट दिख रहा है, थ्री डॉट पर क्लिक करोगे। उसके बाद नीचे थोड़ा स्क्रॉल करने के बाद इधर कॉपी सेटिंग पर क्लिक करोगे और इधर टिक पर क्लिक जैसे करोगे इसकी सेटिंग हो जाएगा कॉपी। उसके बाद आपको इधर से बैक आना है। बैक आकर अपनी फ़ोटो को ओपन करोगे। जैसे आप अपनी फ़ोटो को ओपन करोगे फिर से आपको थ्री डॉट पर क्लिक करके इधर पेज सेटिंग पर क्लिक करोगे। पेज सेटिंग पर क्लिक करने के बाद गाइस देख सकते हो क्या लग रहा है फ़ोटो, एक ही क्लिक पर फ़ोटो हो चुका है एडिट। तो गाइस उसके बाद आपको इधर थोड़ा स्क्रॉल करोगे ये और इधर यह ट्रायंगल वाले ऑप्शन पर जैसे क्लिक करोगे इसकी शार्पनिंग को थोड़ा बढ़ाएंगे सिक्सटी थ्री और नॉइज़ रिडक्शन को भी थोड़ा इंक्रीज, कलर नॉइज़ रिडक्शन को भी थोड़ा इंक्रीज करेंगे, उससे फ़ोटो थोड़ा स्मूथ हो जाएगा। तो गाइज देख सकते हो बिफोर और ये आफ्टर। तो गाइज वीडियो कैसी लगी कमेंट पर ज़रूर बताएं और चैनल पर जो न्यू है प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना गाइज। और आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।